सलाबंदी को लेकर जहां कई राजनेता सवाल उठा रहे हैं वहीं अब इसको लेकर पुलीस बालों का भी गुस्सा देखने को मिल रहा है भागलपूर के इसाक्चक थनाचत के भीकनपूर गुम्टी नमबर दो इस्तित तिन मुर्ती चौंक के पास एक घंटे से भी अधिक समय से एक वैक्ती बेसुध पढ़ा हुआ था आसपास के लोगोदरा उसे ऐसे ही छोड़ दिया गया था पुलीस लाइन के एक सिपाही जब वहां पहुँचे तो उसे पहले लात मारकर उठाने का प्रयास किया वहीं जब बैक्ती नहीं उठा तो पुलीस कर्मी गुस्से में आकर सरकार को गाली देते हुए कहने लगा कि घर घर सराव मिल रही है और हम लोगों को परिसान किया जा रहा है सिपाही का नाम बिनोद कुमार है जो पुलीस लाइन में अपने आपको पदस्थापित बताया सवाल उठता है कि मुक्मंत्री के ड्रीम प्रोजेक्ट के बारे में जब स्राबंदी को सकती से पलन कराने वाले पुलीस के जवान ही सरकार के खिलाब इस तरह के सब्द का परियोग करे तुसराबंदी की सफलता की हकीकत समझी जा सकती है मिलता है कहां से मिलता है कहां पिया यह घंटा से पड़ा हुआ हाँ अधा गंटा पोने गंटा से है लगो पुलीस गारी ताभी नहीं आई है नहीं देखें गई को अधाना चाहिए बिलकुल का इक सराबंदी पर रोक है तो यहां तो सराब पी करके स्वाया हुआ है तो इ मेरा नाम अस्तुबोध विप्ता अधेश दिया गया वहीं स्कूलों में बन रहें मिड़े मील में कहीं कोई गरवड़ी ना हो इसको लेकर प्रधनाचारे को अधेश जिलाधिकारी के तरफ से दिया गया है वहीं जहां संसाधनों की कमी है ऐसे स्कूलों को रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने बिहार राज बाल समीक आयोग का गठन किया है स्रम संसाधन बिभाग ने अधिसूचना किया जाने के बाद आरजेडी निता चक्रपानी हिमानसु को आयोग का ध्यच बनाया है वही राजीब कांत मिस्रा को उपाध्यच बनाया गया है अधिच अरुपाध्यच दोनों का संभान समारो तिलकामाजेश्टित एक बिभाभमन में किया गया जिसमें काफी संख्या में राजिके परबुद्द्जनों और आम लोगों के दोड़ा दोनों को फूल माला पहना कर उनका संभान किया गया इस दुरान लोगों ने बाल स्रम आयो के अध्यच और उपाध्यच चुने जाने पर दोनों की जम कर सराना की। अध्यश ने कहा कि बालस्रम को लेकर बिहार में कराया जा रहे कारियों में तेजी लाए जाएगी और बालस्रम करने वाले बच्चों को मुक्त करा कर उन्हें स्कूल भेजने की सुरुआत की जाएगी आध्या कर रहे बच्चन चार्म की बढ़ाएगार माल तरह कष़़ों नहीं जा पाता है। उनके परिवारों के लिए इंरावास, बुड़ापन सार पुर्स बेश्था कर मात था। मुझा अच्छा लेगा है सम्मान पाज़ा और खास करके अपनों के पीश इस तरहे हैं अपनों से बुट सा हवार बाता है साथी साथ इस बात पर भी अशास को आए अगलों के सभी सभाई दों का यहाए स्वर्गया इंद्रा गांधी की 105 वी जहनती के अवसर पर नाथ नगर इस्तितराम नंदी देवी अनाथ थाले में जिला महिला कांगरस की तरब से अनाथ बच्चों के बेच कंबल वीतरन और फल वीतरन का कालिक्रम आयुजित किया गया इस सबसर पर कांगरस विधायक दलके निता अजीत सर्मा के दोरा अनाथ बच्चों के बेच कंबल और फल के साथ है साथ नवजाद सिसियों के लिए सरलेक सहित नवजाद बच्चों के काम में आने वाली सामगरी का वितरन किया गया विधाय कजीत सर्मा ने कहा कि इंदरा गांधी सबों का ध्यान रखती थी चाहे वो गरीब हो या फिर अमीर वहीं विकास के काम भी उनके दुरा जो किये गए है वो आज तक लोग याद करते हैं जो सक्षियत थी वो तो सब लोग जानता है उनके जमदिन के अफशर पर 105 मां है अज तो इसलिए उस अफशर पर हम लोग अनाथ बच्चों को कंबल और ये देने काम करते चाहे ताकि वो पूरे देश को एक जुट सभी गरीब अमीर सभी लोगों को लेकर चलने वाली एक सक समहार नाले इस्ति धरना अस्तल पर जुगी जोपड़ी संखर समीती के दोला एक दिवसिय धरना दिया गया लोग का कहना है कि पिछले 35 सालों से सरकार से मांग कर रहे हैं और इसको लेकर लगातार धरना प्रदर्सन भी किया जा रहा है लेकिन ना तो सरकार इस पर ध्यान दे रही है और जिला प्रसासन के द्वारा भी कोई कदम अभी तक नहीं उठाया जा रहा है लोग का कहना है कि भीकनपूर एक नंबर गुम्टी पर ये लोग रेलवे की जमीन पर रह रहे हैं वहां भी रेलवे के दुरा नोटीस जारी कर खाली करने का आदेश दिया गया ह इन लोग का कहना है कि अब ये लोग कहां जाएंगे अगर प्रसासन बिस्थाफितों को जमीन मुहया नहीं किराती तो यह प्रदर्सन और भी जोड़दार होगा प्रसासन के समक्यें मांग कर रहे हैं कि बोमीन है हम लोग को घर नहीं है हम लोग को पुनर्वासित कीजिए और रेलवे की जमीन पर मेडिकल की जमीन पर हम बहले लोग बसे हुए हैं कि रूट की नारे बसे हुए हैं कि बराबर उजारने का हम लोगों को जो है खत्रा बना हुआ रहता है अब बताइए इधर भी रेलवे कई वार नोटीस दिया इधर भी सब्सक्राइब करो तो आप बताइए कि साथ दिन के अंदर हम लोग कहां जाएंगे क्या करेंगा हम लोग को अपना घर यह नहीं नहीं है बागलपूर के पीरपैती परकड अंतरगत रिफातपूर पंचायत के भीमा उराब को सरकार के दोड़ा एक एकर जमीन मौबजे के रूप में दी गई थी 2020-21 में एनार कटवाने जब वह अंचल कारिया लगए तो हाँ बिशनु नमक बैक्ती ने 2600 रूपी एनार कटवाने के नाम पे लिए उसके बाद सरकारी अमीन द्वारा जमीन मापी का टाइम दिया गया और नहीं दोगे तो ऐसे ही चलते जाएगा वह 2020 में एनार कटवाने तक भी माउराव की जमीन मापी नहीं हो सकी है परकंड में ऐसे कितने गरीवों की जमीन मापी के नाम पर सालो साल से मामला टलता आ रहा है भी मुराव ने कहा कि अगर मुझे जमीन का पैमाईस नहीं हु और अगर ऐसा होता है तो मेरी मौत की जम्मेदारी सरकारी अमीन सहनवाज और पिरपैंती अंचला धिकारी होंगे सरकार अपनी कारवाई करे मैं आदिवासी होकर दरदर भटक रहा हूं और यहां धिकारी मस्त हैं यह घटना अंचर कारियाले में सरकारी अमीन की मनमानी द पहले मोधा यादब टोला मद्ध विद्याले का निरच्छन किया पठन पाठन से संबंदित कारे को देखा। बच्छों का टेंडन्स विद्याले के अन्य कई अभिले की बहुत ही बारिकी सी जाज की गई। जिर्निसर्न अवस्था में हैं जिसको लेकर वरी अधिकारी और संबंदित अधिकारियों को संग्यान में बात दी जाएगी। बिवस्था में बहुत हद तक सुधार किया जाएगा। जिला पदा अधिकारी महुदे के निदेपान होता दो विद्यालियों के जाज की गई। पुरवारी टोला बड़ी मकनपूर में है। यहां विद्याले में पठन पाथन के इस्था थी। बच्चों को पूछ कर देखा गिया। बच्चों को पामान जानकारी है। जब विद्याले पहुंचे तो मध्यान वहजन का बच्चों को खिलाया जा रहा था। लकड़ी पर खाना बनाया जा रहा है। जो सिच्चा विभाग के नियमों के बीपरीत है। परधाना ध्यापका को निदेश है कि होए। विभाग के निदेशों के निरूप गैस पर ही वो खाना बनवाया। विद्याले में काफी कम्यां हैं। भागलपूर के नवच्चिया के महमदपुर गाउं के रहने बाले डायल 112 के ड्रैवर सहपर हुसानिक अमीत कुमार की पिछले दनों स्रागद रुघटना में हुई मौत के बाद उनके स्राधिक्रम के दुरान पुरुवसानिकों के दुरासर धान जली कारिक्रम का अउजन किया गया। जिसमें पटना से आये राज्य पुरुवस्यानिक संग के अध्यच और पुरुवस्यानिक संगतन से जुड़ी लोगों ने स्वर्गय अमीत कुमार के चित्र प्रमाल लियारपन किया, पिलित परिवार को संग की और से 55,000 का चेक दिया गया, इस सबसब पर मिर्थक अमीत के सही होगी वगरामीन मौजूद रहे